हेलो गाईस वेल्कम टो अनादर न्यू व्लॉग वीडियो तो कैसे हैं आप लोग आप एकदम मस्त होंगे स्वस्त होंगे तो आप सभी को मेरा प्यार बरा नमस्कार सो दोस्तो आज के व्लोग पर मैं आप सभी को कुछ प्राचिन मंदिर दिखाने वाला हूँ और आपको दर्शन भी कराने वाला हूँ तो मैंने रहे इस वीडियो में एंड तक अगर वीडियो पसंद आए तो फिलिस लाइक करें शेर करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें चलिए आज के इस व्लोग को शुरू करते हैं करें तो लाइब दो। हुआ है। आज में आया हूँ राजसमन जिले के मच्चिन गाउं से जस्ट थोड़ा 10 किलोमेटर आगे एक बहुती पुराना मंदीर है जस मंदीर का नाम है करदर बावजी का मंदीर जो इस व्लोग में मैं आपको दिखाने वाला हूँ बने रही है एंट तक तो दोस्तो यह है राजसमन जिले का प्राचिन मंदीर जिस मंदीर का नाम है करदर बावजी का मंदीर काफी खुपसूरत मंदीर है आपको बता दू मंदीर के चारो तरब पहाड़े इलाका और हर्याली रहती है दोस्तो यहां खुपसूरत मंदीर आपको राजसमन जिले के मचिन गाव से 15 किलोमेटर दूर खुपसूरत गाव बड़ा बाणुजा में देखने को मिलेगा दूर दूर से भक्त लोग यहां करदर बाग जी मंदीर के दर्शन करने के लिए आते हैं दोस्तो अगर आपको भी इस मंदीर के दर्शन करने हैं तो आप कभी भी आ सकते हैं 24 सी गंटे यहां मंदीर खुला रहता है इस मंदिर में शेटर डे और संडे को काफी सारे भक्तों की भीड़ देखने को मिलती है दोस्तो अब मैं फाइनली मंदिर के अंदर की तरफ चलता हूँ और आपको करदरबाग जी की मुर्ती के दर्शन भी करवाता हूँ तो guys चलते हैं मंदिर के अंदर की तरफ दोस्तों मैं फाइनली मंदिर के अंदर की तरह पहुँच चुका हूँ तो अब करते हैं भगवान के पूर्ण रूप से दर्शन सो गाइस फाइनली करदर बाव जी के मंदिर में पहुँच गया हूँ बहुत थी नजदी की वह आपको मैं दिखाने वाला हूँ वहाँ चलके धर्शन भी कराने वाला हूँ बने रही इस वीडियो में एंड तक सो दोस्तों कैसा लगा करदर बाव जी मंदिर का व्लोग अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीस लाइक करें शेयर करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें चलिए मिलते हैं अगले वालोग में जब तक के लिए जय हिन